क्या आपको मालूम है सन अठ्रा सो से इस देश में हिंदू-मस्लिम दंगे हो रहे हैं उन्निसोचभीस में पूरे देश में दंगे हुए थे क्या यूपी लहोर मुंबई तमिलाडू कुलकता सब जग अलग अलग वक्तों में दंगे होते रहे हैं तो यह जो एक गंगा जमनी तहजीब है यह कहां है अगर इतने दंगे होते रहे सौयों साल से दंगे हो रहे हैं तो कहां है एक गंगा जमनी तहजीब चल ये एक और तरह से देखते हैं लेकिन इस वक्त आपकी जान चली जाए ये ठीक नहीं है क्योंकि अभी देश को आपकी ज़रूरत है आजादी के लिए तो मैं अपनी मांग वापिस लेता हूँ हाला कि बात तों मेरी सही है कितनी प्यारी बात थी उस आमारण अंचन से मेटकर को जुकना पड़ा 1939 कॉंग्रेस का दिवेशन तिरुचली सुभास्चंद बोस जीत गए थे कॉंग्रेस अध्यक्ष के लिए सीतरमय आर गए थे लेकिन गांधी जी ने कहा कि नहीं बोस नहीं बनेंगे वरना मैं छोड़ दूँगा कॉंग्रेस ये वो बहुत कुछ टेंटरम थ्रो किया तो सुभास्चंद बोस ने त्याक पत्र दिया यहां भी गांधी जी के जिद आगे आई अंग्रेजों के खिलाफ भी उन्होंने भूग अरताल करी तो अंग्रेजों क्यों नहीं किया इस सवाल का जवाब कौन देगा मुझे आज तक इस सवाल का जवाब ने मिला खेर उसके बाद जिनना अड़गे तो पार्टिशन हुआ 47 में पार्टिशन में करीबन 15-20 लाख डेड बोडिज जो हिटिलर नहीं कर पाया 15-20 लाख डेड बोडिज हमने देखी कुछ करोड एक डेड़ करोड लोग यहां से उजड़के भागए वहां से उजड़के यहां आए पूरी human history में इससे ज्यादा dangerous इससे ज्यादा खतरनाक चीज कुछ नहीं हुई शायद वो रवांडा टूटसी में जो problem हुई वो ही इसकी टकर की problem होगी सैंक्डों सैंक्डों औरतों को नंगा करके सड़क पे चलाया जाता था उसे पिंड यात्रा कहते थे इतनी दर्दनाक चीज बट यह हुआ क्यों and who failed किस वज़े से इतना बड़ा partition हुआ सिर्फ एक वज़े से कि Muslims ने कहा हम आपके साथ नहीं रहेंगे और आप बक्वास आज भी करे जा रहे हो गंगा जो अमनी तहजीजिव की कौम ही एक जाती की बीस लाख लाशें गिर गए आप अभी भी सच का सामना नहीं करोगे उसके बाद जो partition से लोग आए यहां बहुत सारे शहरों में रहे और अगले बीस पच्चिस तीस साल बड़ी गरीबी में रहे ना उनके पास पैसे थे ना कैम्प बोल दिया जाता था महां कैम्प में रहते थे बहुत तकलीफों से उन्होंने बीस तीस साल बिताए अब तो वो लोग नहीं है गुजर गए लेकिन उनकी वो दर्द की वो जो रॉंपे खड़े कर देने वाली उनकी कहानिया थी वो कहानिया जिंदा है वो लोग जि पर वो कहानिया इस देश के सबकॉंशिस में चली गए है कलेक्टिव सबकॉंशिस में वो कहानिया है इसलिए जो आप हिट्रेड देखते हैं हिंदू-मुस्लिम की वो बड़ी एबस्ट्रेक्ट सी हिट्रेड है उसके कोई शेप नहीं है आप मालूम भी नहीं पड़ता कि इस वज़ा से या किस चीज के लिए पर वो है फिर आजादी हो गई सरकार बन गई कॉंस्ट्रेशन आ गया उसके बाद फिर अजीब-जीब सी चीजें होने लगी इस देश में शरिया की बाते होने लगी चार शादियां कर सकते हैं हां कर सकते हैं शाह बानों आती थी तो पूरा पार्लियमेंट उल्टा लटक जाता था सुप्रीम कोर्ट को दबाने के लिए ये कुछ अजीब-जीब सी चीजें होने लगी इस देश में तो कभी ये क्यों नहीं कहा गया कि हां हम शरिया पूरी तरह लागू करेंगे हिंदू चोर जेल में जाएगा मुसलमान चो अपने हिसाब से लिखे सारे युणिवर्सिटिस के वाइस चांसलर और ये एन चार्टी सीब्सी सबके हेड्स नों ने अपने आदमी भढ़ती करने शुरू की उन्हीं लोगों को पदमश्री देना शुरू किया उन्हीं लोगों को तमाम मंसब और तमाम तरह की वही इफ्तार की पार्टियों में जाते थे, वो पार्टियां जहां ये बताया जाता था कि कोई भी इस ट्रस्ट नहीं है इन दोनों कौमों की वीश में, बढ़िया दावते खा रहे थे, रोजा इफ्तार कर रहे थे, कॉंग्रेस बीकेम अ मचली मार पार्टी, उन्होंने मुस्लिम वोटों की फिशिंग स्टार्ट करती, यहां से फिशिंग स्टार्ट हुई, और अगेन वही बात कैरेट, एक बार जब बात समझ में आगी, तो फिर जितने नए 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 लीडर आने लगे, लालू, उमलायम, सब वही फिशिंग में लग गए, मैं बड़ा इंटरस्टिंग, एक अपना परसेप्शन देना चाहता हूं आपको, ब्रिटिशर्स जो 47 में इंडिया छोड़के चले गए, मान लेजिए आजादी के बार वो यहीं रह जाते, मान लेजिए, जैसे साउथ अफरिका में सारे उनके प्लेयर्स जो हैं, जो नेशनल हीरोज हैं, वो वाइट हैं, एक दो रबाड़ा वगएबर, रबाड़ा और वो सब खेल लेते हैं, बड़ मोस्ली वाइट खेलते हैं, अंग्रेज वहां से छोड़की नहीं रह गए, खेर, अगर यहां ऐसा होता कि बिटिशर्स यहां रह जाते हैं, तो मैं आपको एक, मेरा यह एक अकलन है, तो 20-30 साल बाद एक पॉलिटिकल पार्टी पैदा होती ही, जो उनके वोट की फिशिंग करती हैं, और हम यह समझाया जाता कि हिंदुस्तानी और बिटिशर्स में कभी कोई जंजट था ही नहीं, अगर अंग् तो यह जूट चलता रहा, और हिंदुस गट सिक आफिट, पर कहने का कोई रास्ता नहीं था, कोई आउटलिट नहीं था इस बात को कहने का, कोई ऐसा चेहरा नहीं था जिसके साथ वह बात कहते हैं, अब यहां मैं थोड़ी सी डिटूर लेना चाहता हूँ, कॉंग्रेस न इसी के साथ जो गलतियां भी उन्होंने बहुत बड़ी करी, एक इतनी बड़ी चीज को, elephant in the room जिसको बोलते हैं, dinosaur आपके सामने खड़ा था, आप उसे address, उसका solution निकाल पाई, कम से कम हां तो कहते dinosaur खड़ा है, और जूट ऐसे ऐसे चलाए, जैसे काश्मीर के बारे में अब पता लगा, ये जूट है, महराजा हरी सिंग ने ऐसे को साइन ही नहीं किया था, ये तो दलाल टाइप के लोगों ने डेड़ साल बाद, पौने दो साल बाद लाए 370, और अंबेड कर ने साफ साफ मना किया, कि नहीं है ये 370, नहीं लगा हूँगा, इतनी खराब है फिर भी लगा दिया आपने, जबरदस्ती ठोंग दिया आपने, अब मैं अपनी बात पे वापिस आता हूँ कि नरे नरमोदी कोई आदमी है ही नहीं, ये वो खूटी है, जिस पे इस पूरे देश ने अपना ये जो बरसों का गुस्सा है, 50 साल का नहीं, 1500-200 सालों का गुस बिल्कु ठीक सुना आपने, हम एहसान फरामोश लोग हैं, गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर, बंदा बहादुर, भाइमती दास, हकीकत राय, गुरु गोबिन सिंग, अपने नाम सुने, सिख गुरु उनके साथी, जब हिंदु कौम इसलामिक रूलर से बहुत परेशान थी, फोस कनवर्जन हो रहे थे, बहुत जुल्म हो रहे थे, जजिया, वजिया, बहुत चीज़े थी, तो इन्होंने हिंदुों को बचाने के लिए ये सब कुर्मानिया दी, किस गुरु को जिन्दा जला दिया, किस को गरम तवे पे भून दिया, बात इनकी कविताएं हम स्टेज पे गाया करते थे, जब हम छोटे थे, हकीकत हूँ हकीकत को हकीकत जब बताऊंगा, हूँ एक लाखों को हकीकत मैं बनाऊंगा, इस सारे जुल्म को सहकर, हिंदुों में से एक वारियर कौम पैदा हुई, खालसा, पर आजादी के बाद, टेक्स बाते करो, अगर आपने ये सब बाते करी, तो बड़े आप कमुनिल कहला होगे, तो हम बड़े कन्फ्यूज से होगे, कि क्या करें, तो कुछ समझ नहीं आया, तो हमने सिखों पे जोग बनाने शुरू कर दिया, कल्पना कीजिए, हिंदुों में से उठी हुई एक कौम, ज जिन Muslim rulers के हातों हो, जिससे पुरे लंबे वक्त में, बोज हमने तकलीफें सही, जिससे Britishers के हातों सही, Britishers चलेगे, उन Muslim लोगों के हातों जो हमने इतनी तकलीफें सही, उनको अज़ादी के बाद हम कुछ address नहीं कर पाए, और confused होगे कि ये सब जुल्म हुए भी थे या नह जिससे का एक cancer है, जो इस देश को खाए जा रहा था, कई सो साल से, वो cancer partition में दिखाई दिया, आपके दो हाथ काटने पड़े, भारत एक पाकिस्तान बन गया, एक बंगलादेश बन गया, दो हाथ कट गया, आपके अंदर इतना बड़ा cancer था, लेकिन आप क्या करते हैं, आ 50 करोड़ Muslim भी यहां पर रहते हैं, यह कहां से आए, इतने Muslim तो अरब में भी नहीं है, Middle East में इतने Muslim नहीं है, इस देश में पार्सी भी आए, बुद्ध हैं, राजपूत हैं, सिख्ख हैं, बहुत काउम हैं, यह क्यो नहीं होगए 50 करोड़, इस question का क्या answer है, फिर एक दला संत आते थे दर्वेश फकीर वकीर आते थे और लोग प्यार से कनवर्ट हो गए मैं आपको एक जम्पल देता हूं जैसे हमारा एक बहुत बड़ा देश था पर्शिया महां पार्सी रहते थे और वो कलाओं में ट्रेड में एजुकेशन में बहुत उपर देश था उसकी वो सिविलेजेशन बहुत हाई पे थी यह मेडिल एजीस की बात है मुस्लिम्स का अटैक हुआ करीबन 25-30 साल में एक भी पार्सी जिन्दा नहीं बचा सारे देश चोड़के भागे मर गे लूट हत्या बलातकार और 25-30 साल में एक नया इसलामिक मुल्क बन गया बाद में जिस मुल्क का नाम पड़ा इरान सारे पर्शन कहां गए कुछ भागे तो हिंदोस्तान भी आ गए थे वो प्यार से कनवर्ट हो गए ऐसा प्यार इस दुनिया ने कई बार देखा है अफ्रीका में एशिया में ऐसा प्यार 25-30 कंट्रीज ने बरदास्त किया है और वो 25-30 कंट्र इस अधिक इस चलिफेट जो बगदादी करता है खलीफा खलीफा जो अपना सामराज्य बनाता है जहां सिर्फ मुस्लिम होते है और गैर मुस्लिम है तो उन्हें डिम्नी बनके रहना पड़ेगा खत्म होके रहना पड़ेगा वो कैलिफेट है इसलाम की इसको काश्मीर में हिंदुस्तान में कैलिफेट है 1921 में मालाबार में दंगा हुआ था वहां भी कैलिफेट बनाने की कोशिश की गई थी कुछ 50,000 या एक लाख हिंदू को बाहर निकाल दिया था वहां से कर रहे थे गंगा-जम्नी तहजीप पर सेमिनार कर रहे थे और इस तरह की तमाम रोजाइफ्टार की दाफ़तें चल रही थी हैपी और जो पूरी तरह इस्लामिक नहीं बना उसके टुकडे होए जैसे हिंदुस्तान के टुकडे होए और आपकी हमारी जिन्दगी हमारे ल या आप इतने मूर्ख हैं कि दुनिया में क्या हो रहा है आपने कभी देखा ही नहीं या आप जोते हैं या आप दलाल है अगर आप इस पूरे प्रोसेस को मना करते हैं कि यह नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं था यहां तो बड़ी गंगा जमने तैजीब थी आप इन सब में से ए तो एक आदमी करीबन ऐसे 10-15 परिवार उसके आसपास होते हैं इसके बाद आप कॉलिज आपका कॉलिज स्कूल कॉलिज जहां पचास सौ स्रूडेंट हैं जिसमें कुछ दोस्त हैं जो आपके साथ ट्रेवल करते हैं जिन्दगी भर फिर आपका महला आपकी कॉलोनी वहां आपके कहीं न कहीं से अब मैं आपसे एक साइस करता हूँ पिछले 20-30-50 साल में ये इन हजार लोगों में से कितने लोग मुसलिम बनें कितने लोग कनवर्ट हों आंसर मिलेगा जीरो क्या हुआ सारे सूफी दरवेश फकीर रेटायर हो गए आईपेल देखने चले गए इस या बहुत सारे पैसे ना हों कोई कनवर्जन नहीं होता उसके बद पारलियमेंट पे टायक हुआ और उसमें शामिल अफजल गुरू उसके समान में उसके समर्थन में लोग खड़े हैं हजारो हजारो लोग मुसल्मान खड़े हैं और हमने तब भी कुछ नहीं का इस देश हमेशा हैं اسब को यृ कि नहीं है कि यृ कुछ की कुछ कहा है नहीं पा रहा था यह चल्रहा था तो यह O और वो एक hate, वो एक नफरत जो थी, वो कभी, it never became a past history, distant history, कभी नहीं हुआ, वो रोज रहा, कभी वो अवजल गुरू के रूप में आगी, कभी क्रिकेट मैच के रूप में आगी, कभी कश्मीर, कभी आजाद में, वो हमेशा कभी ना कभी उसके new additions आते रहते थे, एक और exercise कर हैं, आप motorcycle चलाते हैं, car चलाते हैं, cycle, scooter, कुछ चलाते होंगे, जब भी आप सड़क में जाते हैं, तो थोड़ा संभल के चलते हैं, लेकिन आपके शहर के जो Muslim area, जब उसमें आप जाते हैं, तो कुछ extra संभल के चलते हैं कि नहीं, extra संभल के, कि अगर यहां लग गई, तो extra पिटाई होगी, वो जो fear है आपके अंदर, वो जो डर है, वो कमाल की चीज है, जिसको देश कहता है नहीं, एक system कहता है नहीं, लेकिन आपके अंदर है, करोडों लोगों के अंदर है, 100 करोडों लोगों के अंदर है वो डर, और एक आखरी exercise, जब भी आपको कोई ज्यान ब पुरान सब एक जैसे है, जिसस, राम, कृष्टन, पैगंबर, मौहमद, सब एक जैसे है, ना कोई छोटा, ना कोई बड़ा, सब प्यारे इंसान है, सब बढ़िया है, सब बराबर है, एक पेज पर लिखके उसे बोली जड़ाए, दो-चार मुस्लिम से साइन करा किला, ऐस चीं की आवाज आएगी, उस intellectual की, आपके बाद जिन्दगी में दुबारा ने आएगा वो, एक मुसल्मान के साइन ने करा सकता है, इस बात पे, यह सारा ड्रामा हमारे लिए है, तो, जहां से मैंने बात शूरू करे थी, कि यह जो गुस्सा है, यह कई सौ साल का गुस्सा ह जिसको वेंट नहीं मिला कभी, निकलने की जगा नहीं मिली, और यह जो बार-बार दंगे होते हैं, यह उसकी EMI है, and coming back to the point, मोधी कोई आदमी है ही नहीं, मोधी वो मौका है, और वो गैरेंटी है, कि इस बार जब शाहबानों पार्लियमेंट में आएगी, कि हलाला हो गया कि चार विवा हो गया, कुछ हो गया, इस बार पार्लियमेंट ब्लैक में नहीं होगी, वो एक शक्स नहीं है, वो एक इमोशनल बाम है, एक इमोशनल मलहम है, जिसकी इस देश को कई सौ साल से ज़रुत थी, और अगर आप सोचते हैं, कि एक आदमी क्या कर सकता है, तो दोस कैसे आकाश में सुराख नहीं हो सकता, एक पथर तो तब्यत से उच्छा लो यारो